दोस्तों, पपीता एक ऐसा फल है जो बहुत ही कम कीमत में वर्ष भर आसानी से देश के हर क्षेत्र में मिल जाता है। इसको खाने से कैंसर से लेके डायबिटीज़ तक की कई प्रकार की समस्याएं दूर होती हैं, कई प्रकार की शरीर की और समस्याएं, बीमारियों में फ़ायदा करता है। तो इस वीडियो में हम आपको कच्चे पपीते के बारे में खासकर बताएंगे, कच्चे पपीते के फ़ायदे और नुकसान के बारे में बताएंगे। ये देखिए कच्चा पपीता है, ये पपीता गोल वाला है, वैसे लंबे पपीते भी होते हैं। आपने देखा होगा जो मार्केट से जो पपीते लाते हैं उसमें कुछ पपीतों में बीज नहीं हुआ करते हैं, बीज रहित पपीते होते हैं, वो हाइब्रिड पपीते होते हैं, वो सेहत के लिए इतने अच्छे नहीं होते हैं, इतने फ़ायदेमंद नहीं होते हैं जितना कि देसी पपीता होता है, जो बीज वाला पपीता होता है जिसमें बीज होते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको पपीते के फ़ायदे के बारे में बताएंगे और पपीते के नुकसान के भी बारे में बताएंगे। कच्चा पपीता स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा रहता है, कई स्वास्थ्य समस्याओं से छुटकारा मिलता है। कच्चे पपीते में vitamin C, vitamin B, vitamin A, vitamin E, magnesium और पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाई जाती हैं। जिन लोगों को कब्ज, गैस और बवासीर की समस्या रहती है, तो अगर वो नियमित रूप से सुबह सुबह कच्चा पपीता खाते हैं तो उनकी आंतों में चिप चिपका हुआ मल भी ये पपीता खुरच खुरच के छुट छुटा छुड़ा के निकाल देता है और कब्ज खत्म हो जाती है। इसके साथ ही बवासीर की समस्या भी खत्म हो जाती है। जिन लोगों का कोलेस्ट्रॉल बढ़ा रहता है, तो अगर वो नियमित नियमित पपीते का सेवन करते हैं ऐसे लोग, तो उनका कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में आने लगता है। इसके अलावा बात करें जिन लोगों का वज़न बढ़ा हुआ है, जिन लोगों का वज़न ज़्यादा रहता है, जो लोग अपना वज़न कम करना चाहते हैं, वो लोग भी अगर पपीते का नियमित सेवन करें तो उनका वज़न कम हो सकता है, क्योंकि पपीते में डाइटरी फाइबर भरपूर मात्रा में पाया जाता है। पपीते में कैलोरीज की मात्रा कम पाई जाती है। पपीता खाने के बाद पेट काफ़ी समय तक भरा रहता है, जिस कारण से जल्दी भूख नहीं लगती है और वज़न कम होने लगता है। जो लोग डायबिटीज़ की समस्या से जूझ रहे हैं, जिनको डायबिटीज़ है, और अगर वो डायबिटीज़ में पपीते का सेवन करते हैं तो उनका शुगर लेवल कंट्रोल हो सकता है। पपीते में vitamin C, vitamin A, vitamin B, E और मैग्नीशियम, पोटेशियम के साथ ही और भी ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं, वो बार-बार नहीं होती हैं, इससे इम्यूनिटी मजबूत होती है तो बार-बार बीमारियां नहीं होती हैं। इसके अलावा हम बात करना चाहेंगे कच्चा पपीता जिन महिलाओं का पीरियड रुक जाता है, समय से पीरियड नहीं आता है, तो कच्चा पपीता पीरियड को लाने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है।
तो इसके लिए क्या होता है, कच्चा पपीता उनको एक से दो दिन खाना होता है। एक से दो दिन खाने के बाद में कच्चा पपीता, उसके बाद उनका रुका हुआ पीड़ आ जाता है। जब पीड़ रुक जाता है तो यह काफ़ी नुकसानदायक होता है। ऐसे में अगर आप कच्चे पपीते का सेवन करेंगे तो एक या दो दिन में ही पीड़ आ जाता है। यह बहुत असरदार नुस्खा है। अंग्रेजी दवाएं लेने की अपेक्षा ये घरेलू नुस्खा ले सकते हैं, क्योंकि कच्चे पपीते में लेटेक्स नाम का पदार्थ पाया जाता है जो यूटेरस में कसाव पैदा करता है, जिससे पीरियड तुरंत ही आ जाता है। एक शोध से पता चला है कि पपीते में मौजूद लाइकोपेन यौगिक होता है जो वो कैंसर के खतरे को कम करता है। इसके अलावा जिन लोगों को कैंसर हो चुका है, जिनका कैंसर का इलाज चल रहा है, उन लोगों को नियमित रूप से अगर वो पपीते का सेवन करते हैं तो पपीते में पाया जाने वाला एंटीऑक्सीडेंट बीटा कैरोटीन भी कैंसर के खतरे को कम करता है। और जिन पुरुषों में प्रोस्टेट कैंसर और कोलन कैंसर की समस्या होती है या जिनको संभावना है, उन लोगों को भी पपीते का नियमित सेवन करना चाहिए, क्योंकि इसमें डाइटरी फाइबर पाया जाता है जो कोलन के टॉक्सिन्स को उसमें मिला देता है, जिससे इस कोलन कैंसर की संभावना कम हो जाती है। तो इस तरीके से मैं बताना चाहूँगा, पपीते के कई हेल्थ बेनिफिट्स हैं, लेकिन इसके साथ-साथ कुछ नुकसान भी हैं। जो महिलाएं गर्भवती हैं उन महिलाओं को पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि पपीते में लेटेक्स नाम का जो तत्व पाया जाता है वो यूटेरस में कसाव पैदा कर सकता है, करता है, जिससे गर्भपात हो सकता है। और पोपेन नाम का जो तत्व पाया जाता है उससे भ्रूण को नुकसान हो सकता है और गर्भ गिर सकता है। तो गर्भवती महिलाओं को पपीते का सेवन, चाहे कच्चा पपीता हो चाहे पका पपीता हो, उसका सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। और जिन लोगों को स्किन एलर्जी है, जिन लोगों को लेटेक्स से एलर्जी होती है, उन लोगों को भी पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए। ये पपी जिन लोगों को लेटेक्स से एलर्जी है, अगर वो लोग पपीते का सेवन करते हैं या ज़्यादा मात्रा में पपीता खाते हैं तो उनको पेट में दर्द, ऐंठन, इस तरीके की समस्या हो सकती है, जलन हो सकती है। तो उन लोगों को भी पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए। जिन लोगों का शुगर लेवल कम रहता है उनको भी पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि पपीते का सेवन करने से शुगर लेवल कंट्रोल होता है, शुगर घटने लगता है, शुगर कम होने लगता है। तो ऐसे लोगों को जिनका शुगर लेवल कम रहता है उन लोगों को पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।